गुड मॉर्निंग सेवन्थ क्लास आज की आपकी वर्कशीट नंबर दो। हरिवंश राय बच्चन जी द्वारा रचित एक कविता दी गई है, जिसको आपने पढ़ना है। कविता का नाम है, आ रही रवि की सवारी, और समझना है। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। नव किरण का रथ सजा है, कली कुसुम से पथ सजा है। बादलों से अनुचरों ने स्वर्ण की पोशाक धारी, आ रही रवि की सवारी। विहग बंदी और चारण, गा रहे कीर्ति गायन, छोड़कर मैदान भागी, तारकों की फौज सारी। आ रही रवि की सवारी। चाहता उछलूं विजय कह, पर ठिठकता देख कर यह, रात का राजा खड़ा है, राह में बनकर भिखारी। आ रही रवि की सवारी। चलिए इस कविता का अब हम भावार्थ समझ लेते हैं कि क्या कहना चाह रहा है कवि। इस कविता में कवि ने सूर्योदय का वर्णन किया है और सूर्य को राजा के रूप में बताया गया है। कवि कहता है कि सूर्य रूपी राजा की सवारी आ रही है, उसका रथ सुबह की किरणों से सजा है, रास्ता बाग बगीचों की कलियों और फूलों से सजाया गया है। प्रातःकाल के सूर्य की सुनहरी किरणें बादलों को सोने के रंग से रंग देती हैं। ऐसा लगता है जैसे बादल सूर्य के सेवक हैं और जो सोने की सुनहरी पोशाक पहने हैं। इस प्रकार सूर्य की सवारी आ रही है। प्रातःकाल जब सूर्य उदय होता है तो रात के अंधकार में सभी को मुक्ति मिलती है। जो रात का अंधेरा होता है वो ख़त्म हो जाता है और सुबह सुबह जब सूर्य उगता है तो उजाला हो जाता है। ऐसा लगता है जैसे कोई राजा विजयी होकर अपने रथ पर सवार होकर आया हो। जब राजा महाराजा जीत कर आते हैं तो उनके लिए दिए मशाल वगैरह जलाई जाती हैं उनकी जीत को मनाने के लिए। तो जब सूर्य अपना किरणों के साथ उगता है तो ऐसा लगता है जैसे कोई राजा विजयी होकर आया है और अपने राजा को देखकर उसके पक्षी रूपी बंदी, जो रात भर पक्षी सो जाते हैं, वो भी अब सुबह सुबह चहचहाने लगते हैं, इसलिए उन्हें कहा है पक्षी रूपी बंदी। और अन्य सेवक, जैसे अन्य सेवक कौन है? पेड़ पौधे फूल, उसकी प्रशंसा में गीत गा रहे हैं। सुबह सुबह आप देखते हैं जब सूरज उगता है तो पेड़ पौधे भी खिले हुए नजर आते हैं।
सूर्य अचानक चंद्रमा की दशा देखकर ठिठक जाता है कि रात का राजा चंद्रमा रास्ते में भिखारी बनकर खड़ा है। यहाँ पर एक लाइन कही गई है, देखिए, चाहता उछलूं विजय कह, पर ठिठकता ठिक देख कर यह रात का राजा खड़ा है। रात का राजा कौन है? चंद्रमा। आसमान में सूरज और चंद्रमा ही हैं। सूरज दिन में दिखाई देता है और रात को चंद्रमा, इसलिए रात का राजा चंद्रमा है। राजा सुबह का राजा सूर्य ये सोचता है कि मैं अपनी विजय पर उछलूं, लेकिन यह देखकर रुक जाता है कि रात का राजा खड़ा है राह में बनकर भिखारी, क्योंकि उसकी जाने की बारी आ गई है अब, तो वो उसको भिखारी कहा गया है। अर्थात परिवर्तन संसार का अटल सत्य है, क्योंकि पहले चंद्रमा आया फिर सूरज आया, तो आना जाना संसार में लगा रहता है। परिवर्तन संसार का अटल सत्य है। जिस प्रकार रात के अंधेरे को सूर्य अपनी किरणों से दूर करता है, उसी प्रकार मनुष्य के जीवन में सुख और दुख का चक्र चलता रहता है। और बेटा, आजकल के स्थितियों में तो आपको ये समझना बहुत ही आसान होगा, क्योंकि आपने देखा है कोरोना की जो विकट परिस्थितियाँ आई थीं, इसमें किसी भी व्यक्ति का असमय चला जाना यह बताता है कि हम क्षण भर के लिए हैं, कल कुछ भी हो सकता है। सुख और दुख ये चलते ही रहते हैं। अतः मनुष्य को आने वाली हर परिस्थिति के लिए तैयार रहना चाहिए, इसी में समझदारी है। चलिए अब इसके प्रश्न उत्तर कर लेते हैं। सोने की पोशाक किसने पहनी है? सोने की पोशाक बादलों ने पहनी है। बादलों से अनुचरों ने स्वर्ण की पोशाक धारी। स्वर्ण माने सोना, सोने की पोशाक पहन रखी है बादलों ने। प्रशंसा में कीर्ति गायन कौन कौन गा रहा है? देखिए यहीं पर हम कविता में देखते हैं। विहग बंदी और चारण गा रहे कीर्ति गायन, यानी विहग माने पक्षी, पक्षी रूपी बंदी जो हैं और उसके साथ पेड़ पौधे सभी कीर्ति गायन गा रहे हैं। सूरज के आने की खुशी में उसके स्वागत में गाना गा रहे हैं, उसका बखान कर रहे हैं, प्रशंसा कर रहे हैं। रात का राजा भिखारी बनकर क्यों खड़ा है? रात का राजा भिखारी बनकर इसलिए खड़ा है क्योंकि अब उसके जाने की बारी आ गई है, है ना। देखिए यहाँ पर भी लिखा है, सूर्य अचानक चंद्रमा की दशा देखकर ठिठक जाता है कि रात का राजा चंद्रमा रास्ते में भिखारी बनकर खड़ा है, क्योंकि उसके जाने की बारी आ गई है, अर्थात परिवर्तन संसार का अटल सत्य है।
क्योंकि परिवर्तन संसार का अटल सत्य है। सूर्य के तीन पर्यायवाची शब्द आपको लिखने हैं। सूर्य के तीन पर्यायवाची शब्द, इससे पहले एक वर्कशीट आई थी, उसमें भी आपको बताया गया था। चलिए मैं बता देती हूँ। दिनकर, भानु, सूर्य, दिनेश, सूरज, ये इसके पर्यायवाची हैं। विलोम शब्द यानी विपरीत शब्द आपको लिखने हैं। रात का दिन, अंधेरा का विलोम शब्द है उजाला। सोचकर लिखिए कि यदि सूर्य न होता तो क्या होता। देखो बेटा, यदि सूरज ना होता तो पृथ्वी ही शायद ना होती। हम पृथ्वी की भी कल्पना नहीं कर सकते क्योंकि सूरज से ही दिन की शुरुआत होती है। सूरज की रोशनी में ही पेड़ पौधे भी अपना खाना बनाते हैं और वही भोजन जो पेड़ पौधे होते हैं हमें देते हैं, फल फ्रूट के रूप में, सब साग सब्जियों के अनाज के रूप में। और अगर ये सब ना होता तो हम भी जीवित ना होते। पशु पक्षी भी सूरज की रोशनी में ही अपना जीवन की शुरुआत करते हैं और हम भी, पेड़ पौधे भी। तो सूरज ना होता तो पृथ्वी ही ना होती, ऐसा। और अगर आप इसमें कुछ और ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप लिख सकते हैं। Thank you बेटा, इस वर्कशीट को ध्यान से पढ़िए और पूरा कीजिए।